Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हमारा ये क्वेश्चन है कि उनकी True Intentions आपके लिए क्या हैं, क्या इरादा है उनका इस कनेक्शन को लेकर और आपको लेकर, क्या फील करते हैं, उनकी ट्रू डिज़ायर, उनकी इंटेंशन क्या है। सो, आप इस रीडिंग को मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए देख सकते हैं और सेम जेंडर के लिए भी देख सकते हैं। इसके अलावा रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है, ये रीडिंग सब लोगों के लिए ओपन है। अगर आप अपने पर्सन के साथ हैप्पी हैं फिर भी आप जानना चाह रहे हैं कि उनकी True Intentions क्या हैं, तो भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं। एंड ऑफ कोर्स जो लोग सेपरेशन में हैं, ब्रेकअप सिचुएशन है, उनके लिए भी ये रीडिंग ओपन है। शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से ये कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रख कर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। So let's start. क्या इंटेंशंस हैं उनकी स्पिरिट, क्या इंटेंशंस हैं? Alright, so we have Ace of Pentacles, Two of Wands, Knight of Wands, the Sun. बहुत प्रॉमिसिंग और बहुत पॉजिटिव एनर्जी है। ये तो बहुत सारे आ गए। उनकी true intentions. Okay, we have the Wheel of Fortune, Wheel of the Year, Strength, Karma, Nine of Cups and Ten of Swords. All right, so यहाँ पर Aries, Leo, Sagittarius, इसके अलावा Taurus, Virgo, Capricorn and Pisces, Cancer, Scorpio हैं। Libra, Gemini, Aquarius भी आप लोग ऐड कर लीजिए क्योंकि सोर्ड्स की एनर्जी भी है यहाँ पर। सो, मैं हमेशा ये कहती हूँ कि रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आप ही की रीडिंग है। सो, उनकी इंटेंशंस क्या हैं? कुछ लोगों की ब्रेकअप सिचुएशन लग रही है विद द टेन ऑफ सोर्ड्स, आप लोग सेपरेशन में हैं और जो लोग साथ हैं भी आम, इनकी इंटेंशंस आपके लिए बहुत प्योर हैं क्योंकि आप देखिए हमारे पास कितने खूबसूरत कार्ड्स हैं। Strength, Nine of Cups, the Sun, Knight of Wands, Ace of Pentacles. उन्हें ऐसा लगता है कि आपने उन्हें बिल्कुल ही एक कुछ नया एक्सपीरियंस करवाया है। उन्हें वो फीलिंग बहुत पसंद है जो उनको आपके साथ आती है। आपके साथ उन्होंने अल्टीमेट हैप्पीनेस शेयर की है। I feel कि आप दोनों जब साथ होते हैं तो एक मैजिक होता है। इतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है आप लोगों का विद स्ट्रेंथ कार्ड। ये इतना पावरफुल कनेक्शन है और आपके पर्सन ने इस कनेक्शन को डेफिनेटली फील किया है और वो इस कनेक्शन को चेरिश करना चाहते हैं। और जो कार्मा का कार्ड यहाँ पर है, इससे मुझे ये वाइब आ रही है कि जैसे वो ये सोचते हैं कि मुझसे कौन सा अच्छा काम हुआ है कि आप उनकी ज़िंदगी में आए हैं। वो ये सोचते हैं डेफिनेटली वो सोचते हैं कि they are blessed, they are very grateful to have you in their life. So वो बहुत खुश हैं। उनको ऐसे लगता है कि उनकी डेस्टिनी में था आपका साथ। उनको ऐसे लगता है कि आप दोनों की डेस्टिनी में था एक दूसरे से मिलना, एक दूसरे की ज़िंदगी में आना, एक दूसरे को खुश करना। I don't know अब आप लोगों के दरमियान क्या चल रहा है। इस पूरी रीडिंग में सिर्फ ये एक कार्ड है, टेन ऑफ सोर्ड्स, जो कि काफ़ी नेगेटिव भी कह लीजिए और प्रॉब्लम का कार्ड भी है। बट I feel कि जो भी इस वक्त आप लोगों के दरमियान प्रॉब्लम है वो उसको ख़त्म करना चाहते हैं, क्योंकि इस कनेक्शन की वैल्यू को आपके पर्सन ने समझा है, इस कनेक्शन की वर्थ को, आपकी वर्थ को समझा है। आप उन्हें कंप्लीट फुलफ़िल करते हैं, सेटिस्फाई करती है आपकी एनर्जी उन्हें। वो बहुत खुश होते हैं आपके साथ और उन्हें इस बात का आइडिया हुआ है कि उन्हें इतना अच्छा कभी भी किसी के साथ फील नहीं हुआ है आज तक। और उनकी इंटेंशन आपके लिए बहुत ट्रू है, क्योंकि वो आपके साथ हैप्पीनेस चाहते हैं, वो आपके साथ एक फाउंडेशन की आ, बुनियाद रखना चाहते हैं, यानी सीड्स प्लांट करना चाहते हैं आपके साथ उस फाउंडेशन की जो आप दोनों मिलकर एक साथ बनाएंगे। उनको लगता है कि आप दोनों मिलकर कुछ बहुत अच्छा एक दूसरे के लिए क्रिएट कर सकते हैं, आप दोनों लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा चल सकते हैं। मे बी इन्होंने पास्ट में कुछ चाइल्डिश बिहेव किया आपके साथ, may be in and out रहे, हॉट एंड कोल्ड रहे, बट बहुत ज़्यादा वाइब इसकी नहीं आ रही है। अगर ऐसा कुछ था, वो चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं, वो बैलेंस लेकर आना चाहते हैं, प्यार लेकर आना चाहते हैं, इमोशंस लेकर आना चाहते हैं, आपको प्रेजेंट करना चाहते हैं अपना दिल, आपको बताना चाहते हैं कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं। उनकी True Intentions ये हैं कि वो आ, आपके साथ बहुत ज़्यादा वक्त एंजॉय करना चाहते हैं। वो ये सोचते हैं कि हमें फ्यूचर की टेंशन नहीं लेनी चाहिए है, लिव इन द मोमेंट. वो ये सोच रहे हैं कि आप थोड़ा सा उन्हें अंडरस्टैंड करें, आप उनके साथ एक अच्छा टाइम स्पेंड करते चले जाएं, इस कनेक्शन में आप इन्वेस्ट करते चले जाएं। और वो भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं, वो भी चाहते हैं कि इस कनेक्शन में वो इन्वेस्ट करते जाएं, करते जाएं और देखें कि ये किस तरह से प्रोग्रेस करता है। वो ये नहीं चाहते कि आप दोनों फ्यूचर का सोचकर परेशान हो, बट डेफिनेटली वो आपके साथ सीड्स प्लांट करना चाहते हैं इस फाउंडेशन की जो आप दोनों के दरमियान बन सकती है फ्यूचर में।
वो डेफिनेटली आपके साथ देखते हैं कि पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, आपके साथ कनेक्शन ग्रो कर सकता है, इसमें काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है और definitely they do they do love you. I think कि मुझे आज इस रीडिंग में कुछ बहुत ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है। लेट्स सी के और क्या इंटेंशंस हैं। सो, जो सबसे ख़ास ख़ास चीज़ जो यहाँ पर आई है इस रीडिंग में वो यही है कि आपके पर्सन अभी जल्दबाजी नहीं करना चाहते हैं कमिटमेंट के हवाले से। आई फील कुछ है जिसमें वो जल्दबाजी नहीं करना चाहते, मे बी वो अभी सेटल डाउन नहीं होना चाहते हैं। एक कार्ड आ गया। So we have to be fair. So उनकी True Intentions हम आज पूछ रहे हैं और आप देखिए कि कार्ड कितना खूबसूरत आया है। वो फेयरली चलना चाहते हैं आपके साथ, वो कभी आपको हर्ट नहीं करना चाहते। उनकी True Intentions हैं ये कि वो आपको कभी हर्ट ना करें। अनफॉर्चुनेटली अगर उन्होंने आपको कर दिया तो ये मैं आपको कंफर्म कह सकती हूँ, जो मुझे इन कार्ड्स में नज़र आ रहा है, कि उन्होंने डेलिबरेटली नहीं किया, उन्होंने जानबूझकर आपको हर्ट नहीं किया, क्योंकि वो आपके साथ फेयरली चलना चाहते हैं। वो कभी भी आपके साथ नाइंसाफ़ी नहीं करना चाहते हैं। उनका कभी ऐसा इरादा था ही नहीं कि वो आपके साथ नाइंसाफ़ी करें। एंड I feel के जैसे वो चीख चीख कर कह रहे हों कि मेरा नाइंसाफ़ी का इरादा नहीं था, मुझे माफ़ कर दो। I feel के जैसे वो ये कहना चाहते हैं आज आपसे। सो थ्री कार्ड्स आ गए हमारे पास। We have to the sea, और ये इतना मुझे खूबसूरत लगता है कार्ड। आ, उन्हें लगता है कि वो आपसे बिलोंग करते हैं और आप उनसे बिलोंग करते हैं, उन्हें ऐसा लगता है। मे बी कोई पानी के पास रहता हो, वाटर, कोई ऐसी जगह जहाँ पर समंदर है या दरिया है, कोई ऐसी जगह पर शायद आप में से कोई रहता है। किसी का लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है। So next we have the tribe, observer, a leg up. So आपने उन्हें बहुत ज़्यादा सपोर्ट दी है और वो आपको भी सपोर्ट देना चाहते हैं, वो आपको बहुत सपोर्ट करना चाहते हैं, सपोर्टिव रहना चाहते हैं, फेयर रहना चाहते हैं, ऑब्जर्व करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं कि कहाँ तक जा सकता है आप लोगों का ये कनेक्शन, कैसे ये कनेक्शन प्रोग्रेस कर सकता है। द ट्राइब से भी मुझे यही फील हो रहा है, to the sea and the tribe, के आप उनको ऐसा लगता है कि आप उनसे बिलोंग करते हैं, आप बिल्कुल आ, उन्हीं के लिए बने हैं, क्योंकि आपके अंदर शायद बहुत सी चीज़ें सिमिलर हैं, सिमिलैरिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं, या आपके आ, सोचने का अंदाज़ दोनों का बहुत एक जैसा है, आ, कुछ चीज़ें आप लोगों की बहुत सिमिलर हैं। सो उनको ऐसा लगता है कि आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं। और विद द ट्राइब ये एक फैमिली का कार्ड भी है, फैमिली का, ट्रेडिशन का, साथ का, आ, वो आपका साथ देना चाहते हैं, वो आपकी फैमिली बनना चाहते हैं। And this is very beautiful कि वो आपको इन हाई रिगार्ड्स में देखते हैं और आपके साथ फैमिली देखते हैं। So this is very beautiful. उनकी ये True Intentions हैं कि वो आपको अपनी फैमिली बनाना चाहते हैं।
So next we have adjustments are required. So yes, maybe कुछ उनके गोल्स हैं जो उन्होंने अचीव करने हैं और इसीलिए वो थोड़ा सा चाहते हैं कि आप वेट करें, चीज़ों को स्लोली आगे लेकर जाएं, फौरी तौर पर फोर्स ना करें। They they are not in a rush I feel. Next we have communication is key. So अगर कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग है वो उसको क्लियर करना चाहते हैं। Your dreams need a practical plan. So yes, आपको फैंटेसाइज वो बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। सो ये चीज़ शायद आपको इस कनेक्शन में प्रॉब्लम दे रही है। आपका सबसे बड़ा कंसर्न कमिटमेंट का ही मुझे महसूस हो रहा है कि आपके पर्सन शायद प्रैक्टिकल नहीं है बहुत ज़्यादा, आ, लेकिन वो ये सोच रहे हैं कि वो प्रैक्टिकल ही हैं। ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू है कि वो अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ें हैं जिनको देखभाल कर आगे बढ़ेंगे और इस वजह से अभी वो प्रैक्टिकली या कॉन्शियस एफर्ट नहीं कर रहे हैं। बट कॉन्शियस एफर्ट उनकी इस वक्त ये है कि उन्होंने आपसे जुड़े रहना है, आपको टाइम टू टाइम बताते रहना है कि आपकी इम्पोर्टेंस क्या है उनकी ज़िंदगी में, क्योंकि वो आपके साथ हर लम्हा इंजॉय करना चाहते हैं, आपके साथ हर मोमेंट को एक ख़ास मोमेंट बनाना चाहते हैं। वो आपको खोना नहीं चाहते, डेफिनेटली ये उनकी इंटेंशन है, लेकिन वो चाहते हैं कि जो भी प्रॉब्लम है, जो भी मसले हैं, उनको कम्युनिकेशन से रिज़ॉल्व किया जाए, एक दूसरे से फेयर होकर चला जाए और एक दूसरे को फेयरली बताया जाए कि आ, क्या चाहिए, दूसरे की क्या नीड है, राइट। सो आई थिंक कि आप लोगों के कनेक्शन में स्पेशल बात ये है कि आप लोगों की कम्युनिकेशन अच्छी होती है जब होती है। आप दोनों आ, अब एक दूसरे के साथ हर तरह से मैटर्स को डिस्कस कर लेते हैं, सो आप लोगों को कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम नहीं होता है। जिन लोगों को हो रहा है उनके लिए कहा जा रहा है कि आप लोग कोशिश कीजिए कि कम्युनिकेशन में ओपन रहें, अपने पर्सन को भी आ, आप कंफर्टेबल कीजिए ताकि वो आपके साथ ओपनली कम्युनिकेट कर सकें कि क्या है वो चीज़ जो वो करना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में, और कमिटमेंट उनके लिए प्रायोरिटी है या नहीं, कमिटमेंट को लेकर उनका क्या इशू है या वो क्या समझते हैं कमिटमेंट के बारे में। सो आई फील कि आपके पर्सन की ट्रू इंटेंशन ये है कि आप लोग एक दूसरे से कुछ भी ना छुपाएं, एक दूसरे के साथ सच्चे रहें, फेयर रहें और देखें वक्त के साथ कि क्या होता है और कैसे ये कनेक्शन प्रोग्रेस करता है। But yes, they do love you और वो आपके साथ रहना चाहते हैं, आपको खोना नहीं चाहते हैं, बट उन्हें कुछ वक्त चाहिए होगा सीरियस कमिटमेंट के लिए। सो ये आप लोगों की रीडिंग थी। कुछ भी आपसे रेजोनेट किया, पसंद आया, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप लोग जो भी अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, न्यू लव, ट्रू लव, आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.